अब मैं अपनी थल से नागे जावाजों से बात करना चाहता हूं। आईए थल से नागे सब जावानों से बात करते हैं। अज्याहिन सर्थ, मैं प्रिगेडियर अश्विनी नईयर, डिप्टी जियोसी 23, फेंट्री डिप्ट। हमारा कॉलम 10 ओफिसर्ज, 9 ACO, 97 ओवार, हम सुवे 4 बजे 11 अपरेल को गटना स्तल पर पहुंचे। पहुंचते ही डिस्टिक्ट अडिमिस्टेशन, डिसी साहब, एस्पी साहब ने हमारे कॉलम को ग्रीफिंग दी कि इस समय 12 टॉली में 48 नागरिक पसे हुए हैं। हमने तुरंत उसी समय मेंटेनेंस टॉली के जरिये सभी टॉली की रैकी की, दूसरी रैकी सुबह होने के बाद साड़े 6 बजे की गई। फिर हमने सभी एजेंट्रिस के साथ कॉडिनेट करके ये प्लैन बनाया कि जो पहली चार टॉली हैं, उनकी हाइट लगबग 500 से 200 फीट थी। तो हमने ये प्लैन मनाया कि इनको हम मैनुवल इंटर्वेंशन से हमारे कमांडोज और हमारे घातक इनको हम वापस निकालेंगे। और बाकी जो आर्श ट्रॉइज हैं, जो कि 600 से 2000 फीट के हाइट पर थी। उनको भारतिय वायू से ना उनको विंचिंग ओपरेशन से निकालेंगे। इसके लिए हमारे घातक जावाच जो पाइलन था उसको 200 फीट उपर चड़े और फिर रोप में के साथ क्रॉल करते हुए। प्रॉली तक पहुँचे प्रॉली का दरवाजा कोला और लोगों से मिलके वहां से 200 फीट नीचे तक हमने रोप में डाला। और वहां से नागरिकों को कंट्रोल रूप से बाद के स्लिदर कराया और इस तरह से 11 नागरिक पहरी चार्ट ओली से निकाले। उसके साथ साथ मेडिकल टीम्स जो मेक्शिफ्ट हेलिपैड पर थी उनके साथ कॉडिनेट किया ताकि एरफोर्स के जो हेलिकॉप्टर्स है उनको शौटेस्ट डिस्टेंस पे एक शटल मिल सके। और सभी एजनसीज ने आई टी बीप, एरफोर्स, आर्मी, एंडी आरफ, लोकल एड्मिस्टेशन सभी ने मिलके इसको एक बहुत ही कॉडिनेटिट धंग से इस उपरेशन को अच्पन दिया। जैहिन सर। ये बहुत ही अच्छी बात है कि आप सभी ने तेजी से काम किया और बहुत ही कॉडिनेटिट धंग से किया, प्लानिंग करके किया। और मुझे बराबर है, जब पहले दिन शाम को ही खबर आई, फिर ये खबर आई कि हेलिकोप्टर ले जाना कठीन है क्योंकि हेलिकोप्टर के का वाइबरेशन है, उसकी जो हवा है, उसी से कहीं तार हिलने लग जाए, ट्रॉली में से लोग कहीं बाहर गिरने लग जाएं, तो हेलिकोप्टर ले जाना के उस भी चिंता का विश्या था, रादबर तो उसी की चर्चा चलती रही, लेकिन इन सब के बावजुद भी, मैं देख रहा हूँ कि जिस कोडिनेशन के साथ आप लोगों ने काम किया, और मैं समझता हूँ कि इस तरह की आपदाग में समाएं रिस्पोंस टाइम एक बहुत महतोपुन फैक्टर होता है, आपकी तेजी ही ऐसे आपरेशन की सफलता या विफलता ताय करती है, वर्दी पर लोगों की बहुत आस्था होती है, संकट में फसे लोग, जब भी आपको देखते हैं, चाहे एंडी आरेप का उनिफॉर्म भी परिचित हो गया है, आप लोगा तो परिचित है ही हैं, तो उनको विश्वास हो जाता है, कि अब उनकी जान सुरक्शित है, उन में नई उम्मिद जग जाती है, आपकी उपस्तिती पर ही उमिद का होसले का काम, याणने एक प्रकारते छुरू हो जाता है, वरिष्ट का संतोष है कि आपने अपने प्लानिंग में और अपरेशन की प्रक्रिया में इस बात को बहुत प्राथविकता दी और बहुत अच्छे ठंक से इसको किया आपकी ट्रेनिंग भी बहुत बहतरीन है एक प्रकार से इस फील्ड में पता चल गया कि कितनी बढ़िया ट्रेनिंग आपकी है और आपकी ते सासिक है और किस प्रकार से आपने आपको खपा देने के लिए तैयार होते हैं हर अनुभव के साथ हम लोग भी देखते हैं कि आप लोग अपने आपको ससर्त करते जा रहे हैं